आज कोई जोश के साथ हाई गाइस नहीं होगा, क्योंकि आज जो controversy पे अपन बात करने वाले हैं वो बहुत ही बेकार की controversy चल रही है और वो सबको पता है कि क्या controversy चल रही है, जो कि एक zomato बॉय से रिलेटेड controversy है। यहाँ पे एक तरफ है हमारा zomato बॉय और एक तरफ है वो लड़की जिसका नाम है hitesha. अकॉर्डिंग टू मी बहुत सारे लोगों को इस controversy के बारे में पता होगा, लेकिन जिसको नहीं पता तो वो लोग पहले देख लो कि hitesha ने सबसे पहले ये वीडियो अपलोड करी थी अपने Instagram पर। एक बार आप ये सब देख लो।
Guys, my Zomato order was late and I was talking to the customer care executive, and meanwhile the delivery person just did this.
इसमें hitesha का कहना यही है कि जब zomato बॉय लेट डिलीवर कर रहा था फूड को तो hitesha ने फ्री फूड की डिमांड करी, और जब zomato बॉय ने मना करा तो hitesha zomato के एग्जीक्यूटिव से बात करी थी। तब तक zomato बॉय गुस्से में आकर उन पर हाथ चलाकर चला गया। मेरे उनसे कुछ क्वेश्चंस हैं। सबसे पहली बात, उनकी पोस्ट में नरेंद्र मोदी क्यों टैग है, कोमल पांडे क्यों टैग है, क्या इन दोनों का zomato के साथ कोई रिलेशन है? अकॉर्डिंग टू मी नहीं है, और ना ही गूगल कहता है कि इनके साथ कोई उसका रिलेशन है। अगर उनको टैग करना था zomato को करती, और जो कि उन्होंने कर रखा था, zomato के हर एग्जीक्यूटिव हर आईडी को टैग कर रखा था उन्होंने, पर कोमल पांडे को क्यों करा, नरेंद्र मोदी को क्यों करा? क्या वो इनकी दिक्कत सॉल्व करेंगे? हाँ, और मेरा कहना है कि zomato का भी काम है और टाइम पर डिलीवर करना, बट अगर क्या zomato delivery boy टाइम पर नहीं कर पाते तो क्या उनको हाथ चलाने का राइट है? बिल्कुल नहीं है। और पहली बात ये प्रूव नहीं हुआ कि उस डिलीवरी बॉय ने उन पर हाथ चलाया। मेरी तरफ से एक और मेन पॉइंट उठाया गया है जो है ये, इसमें tanushree dutta कह रही हैं कि आज तक हमारे इंडियन जस्टिस सिस्टम में किसी भी मैन ने एग्री नहीं किया है कि गलती उसकी है। मेरा उनसे एक क्वेश्चन है, क्या किसी वुमेन ने किया है? अगर आपका कहना यह है कि एक मैन ने इंडियन जस्टिस सिस्टम में कभी भी अपनी गलती नहीं मानी तो एक वुमेन ने भी कभी नहीं मानी। उसके बाद उनका कहना है कि अगर वो लड़की झूठी है तो zomato उस लड़की के ट्रीटमेंट के पैसे पे करने के लिए एग्री क्यों कर रही है? फर्स्ट ऑफ ऑल zomato एक कॉर्पोरेट कंपनी है, अगर वो उस लड़की के ट्रीटमेंट के पैसे दे रही है तो वो उस लड़के के केस के भी पैसे दे रही है, क्योंकि वो लड़का भी एक गरीब घर से है। और इसमें जो इनका सबसे गलत पॉइंट मुझे लगा, वो कहते हैं कि अगर उस zomato delivery boy को 4.5 रेटिंग मिली हुई है तो क्या वो एक सेंट है? फर्स्ट ऑफ ऑल वो रेटिंग उसको zomato ने नहीं दी, वो रेटिंग उसको दूसरे लोगों ने ही दी है, तो वो दूसरे लोगों ने उसको उसी के बेस पर दी होगी, फ्री फंड में नहीं दी होगी, उसके काम के बेस पे जज करके ही दी होगी। थोड़ा दिमाग लगाओ। क्या आज सोशल मीडिया हमारे लिए इतना बड़ा हो गया कि अगर हमें चोट लगती है तो पहले हम उसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे डालेंगे? अगर आपको चोट लगी है, आपको सबसे पहले जाकर एफआईआर करवानी चाहिए थी, लेकिन सबसे पहले आप क्या कर रहे हो, आपने करा अपनी वीडियो बना के सोशल मीडिया पे डाली। क्या सोशल मीडिया पे जो लोग देख रहे हैं वो आकर वहां पे डिलीवरी बॉय को पकड़ सकते थे, या वो प्रूव कर सकते हैं कि उस बंदे की गलती है? हम सबको पता है एक बारी एफआईआर लिखने के बाद जॉब लेना कितना मुश्किल टास्क हो जाता है। अगर यहीं पर आप अपने आप को लगाकर देखो, अगर आपकी एक बारी एफआईआर हो जाए उसके बाद आपकी फैमिली रिस्पेक्ट क्या रह जाती है, और आपकी फैमिली और बाहर के लोग क्या बोलते हैं। सीधी सी बात है, एक डिलीवरी बॉय भी बहुत गरीब आदमी होता है। वो डिलीवरी बॉय नहीं चाहता कि वो आपके फूड को लेट डिलीवर करें। अगर वो रेड लाइट पे खड़ा है तो वो उसका इंटेंशन नहीं है। हमेशा हर डिलीवरी बॉय चाहता है कि वो जितनी से जितनी ज़्यादा जल्दी डिलीवरी करेगा वो उतनी ज़्यादा अपना इंसेंटिव अर्न कर पाएगा, वो और ज़्यादा ऑर्डर्स एक्सेप्ट करेगा और ज़्यादा डिलीवरी करेगा। अगर आपका अगला ऑर्डर लेट होता है तो सिर्फ उसकी एक वजह डिलीवरी बॉय नहीं होता, उसकी वजह बहुत सारी हो सकती हैं, जैसे कि रोड का ख़राब होना, रेस्टोरेंट में भीड़ होना, ये सारी वजह हो सकती है जिसकी वजह से आपका ऑर्डर लेट हो सकता है। एक डिलीवरी बॉय नहीं चाहता कि आपका ऑर्डर वो लेट करे, वो भी एक कॉमन इंसान है और आप में भी एक कॉमन सेंस है, आप यूज़ कर सकते हो। आप डिलीवरी बॉय को ये ना करो कि आप उससे फूड लेकर लड़ो। अगर आपको लड़ना ही है तो आप कस्टमर एग्जीक्यूटिव से लड़ सकते हो, अपने ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हो या ऑर्डर को पिक ही मत करो। और इन सारी चीजों से हमें फर्क पड़ता है। और अब मेरी बातों से चिढ़कर जो भी मुझे comment में गालियां देना चाहता है आराम से दे सकता है, कूल भाई कूल, दे ले, आराम से दे ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जिसको मेरी बात सही लगी तो वो सपोर्ट करना यार, वीडियो को शेयर करना, भाई के चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करो और हमेशा की तरह चिल करो। ये उन लोगों के लिए जो गरीब लोगों के साथ ऐसा करते हैं। Mic drop.